नमस्ते साथी अरू तपाया अरूला इस्टड़ी टाइम यूटूब चैनल मा स्वाग गाच्छा आजको एस वीडियो मा आमी अरू बीबिये फोर्थ सेमिस्टर अंदर गर रहेको आमरो फाइनांसियल मैनेजमेंट सब्जेक्ट को यूनिट टू कैपिटल स्टक्चर एंड लीब्रेज संगा related 10 products को निमरेकल प्रोबलम सलबकडना गयर रहेका चाँँ आजको एस वीडियो मा आमी अरू 2019 को फाल तोनी आमरो प्यू एग्जाम मोडेल मा सोधियको थे त्यो निमरेकल प्रोबलम आमी सल्ब गर्ण गईरेका चौँ एस बंदा अगी को वीडियोज अरूम मा यह चैप्टर संगर रिलेटेड बेरी सट अनि संग्षंगई इसको लॉंग कोईशन अरूपनी सल्ब गरेको वीडियो तपा अरूको माज राखेको थिये तपा अरूर त्यो एड़नु भयको चा अरूर तपार गर्यर मजार ले एड़ना सक्थन होंचा आज आमी एसा चैप्टर अबेस बहर तूथाज़न नाइटिन को फाल निम्रिकल प्रोबलम सल्ब गर्ना गईरेका चौँ इस प्रोबलम मा आमला बने कोचा Maxwell Industries has a debt equity ratio of 1.5 बने चानि तेशागर इसा डबले एसी सी इज 11 परसेंट एंड इसा कोस्ट अब डेप्ट इस 8 परसेंट दा कर्पूरेट टैक्स इस 35 परसेंट बने रामला के देखोचा information देखोचा अब तेशेगर इस थुर आमले के find out गर्ने चा what is the Maxwell cost of equity capital बने चा cost of equity capital आमले find out गर्ने चाहूं जोन Maxwell Industries को तेशेगरी Maxwell Industries अरुके only bought cost of equity capital बने आमले find out गर्ने चाहूं तपा आरुलाई मैं ले बनाए रहेको वीडियो कस्तो लाग सही दी रामलो लागी रहेको छा बने किरपायन लाइक गर्दी नोला अब डिलाई न गरी कना आमी इसको सोलूसन तरप लागम हामी ले एरी रहेको 2019 को फॉल 19 को फॉलाई सब बन्दा फस्ट आमीर के लेकों गिबन मा के केम पर्मेशन देखो छा ते लेकों सब बन्दा फस्ट आमलाई देखो छा debt equity ratio देखो छा debt equity ratio जासले आमले के ले डिल डिनोड गर्चे चाहूं आमीर काती देखो छा त्वेट हो चो चो रहें लुट फाइंट अडिसारबी टैक्स रेट देखो चा टैक्स रेट हो चाहा हaceyो daw enables 35 पढूत हेंट देखो चाहा है यहला क्यों फाइंड़ाओ कται पर सेल लुट और अपुरिं होध्य गर्नाप्णी بशने इसमा मैं केरो वी तो दे इंफोर्मेशन प्रोवाइड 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 वी कैन यूज दी एक्वेशन एक्वेशन प्रोर क्यालकुलेटिंग फोर क्यालकुलेटिंग डवन एएसी सी टू प्यांड दी कॉस्ट आफ इक्वेटी दी एक्वेशन प्रोवाइड डवन एसी सी आम एसमा की गणने चुँ यो माथिमा देखा जून इंफर्मेशन चुछ आम एसमा बेस भाईर आमले की यूज गरने चौ डबले एससे क्यालकुलेटिंग गरने इककोईशन यूज गरे रामले की फाइंड आट गरने चौ यूज गरे रामले की फाइंड आट गरने चौ कमपनी एज और डेप्ट इक्वीटी रेशियो इक्वीटी रेशियो अफ 1.5 जुन आट प्वीट फाइब चैने आमले डेप्ट अप इक्वीटी रेशियो कच्च 1.5 येसले क्या बन्चा वने विच्च इंप्लाइज दी ओट अफ डेप्ट इस जसले के इंप्लाइज गर्चा वने की ओट अफ डेप्ट इस 1.5 बाई कथी हुने चा 2.5 आइंड दी ओट अफ इक्वीटी इज 1.5 बाई 2.5 उने चा ते शले 100 अब क्ये गरने चा आमले डबल एसीस को फर्मूला लगा उने चा डबल एसीस को स्ट के बने का थे हो आमले यस डिबाइड बाईड बाई यस प्लास बी यामरो क्यो को स्ट अफ इक्वीटी प्लास बी डिबाईड बाई यस प्लास बी अनि आमरो कोस्ट अप डेप्त इन्टु 1- t मने टेक्श जश्ब के यामले फैंड आउट गाडने नु परणे औ अन्दे सकर बी आमरो का थे हो 1.5 याशB क्वाइट सामरों स्ब्स बिए यह निक ओने को 1.25 ऐने क advice ऑने थे फाट से नेकान स्टनु देच आपाई था थे और तैट स्ट्ट देच चुम है गोट तुरो पाइज थे फाट पसट यह को Вोट अब अम डोट ए चेह न необходимо simplest like calculate and you have 0.11 boh on you calculate got the carry amro kati boh 1 divided by 2.5 cost of equity boh plus you kati boh amro 1.5 divided by 2.5 into 0.08 on into you got दाखेर आम्रो कती बोh 0.65 0.65 यह बोh और जिरो पॉइंट 11 equals to यह आम्रो कती बोh 1 divided by 2.5 ke जास्ता को तेस्ते राखने प्लस और आमले यह calculate गर्दा आम्रो कती उंचा value यह गर्दा आम्रो बोh 0.0312 अब यह एता गर्या क्योंचा माइनस को उंचा नि कती उला यह फस्ट 1.25 ke 21 के उंचा एता माइनस बोh 0.11 minus 0.0312 यह गर्दा आम्रो value उंचा 0.0788 अन्य यह आम्रो के बोh 1 divided by 2.5 ke अन्य 1 divided by 2.5 गर्दा खेरे 1 divided by 2.5 गर्दा खेर आम्रो कते है 0.4 ke एन्य की ke कस्टू कती आम्रो 0.0788 divided by 0.4 0.4 आम्रे 1 divided by 2.5 गर्दा 0.4 आयो अन्य यह गर्दे 0.0788 divided by 0.4 गर्दा खेर आम्रो कते हैं 0.197 ke कस्टू कते हैं 0.197 इसको मतलब क्या आयो ke कस्टू कते हैं 0.190.7 percent cost of equity आम्रो 9.7 percentagewhere इससे गर्दा और इसको कवेंतनल नमर गर्दे अनलीबड, cost of equity, capital, find out, गनने पोनने चो, आम्रों question number 2 मा, एसको question number 2 मा, आमलेक्य find out कोनने पोनने चो, to find the only word क्यो, cost of equity औनी, cost of equity, we need to use M and M, परपोर्शन शेकेंड विथ टैक्सेज हाम टैक्सेज को साथ में यूज़ गणड़ पढ़नाँ थे सले सू के होंचा फर्मुल एक कस्टू के होंचा कस्ट अफ लिब्रेज इकास्ट केंड डिकस्ट आफ इकविटी अलिब्रेज प्लस कि आम्रो कस्ट आफ उबट यो अनी मिदेड़ वाई यस वान औरो यूज गरने चा अब यह फर्मुलां में बीस वरामले ये थुरू कहंड आउट गरने चा अनली बल और कोस्ट आप फाइंड आउट गरने चो जस्मा आम्रों यो क्ये चा कोस्ट अप इक्विटी लिब्रेज को कथी देखो चांजुन आमले यो बंदा आगाडी फाइंड आउट गराए थो ने क्वेशन नम्मार वान मा कथी आएगो जिरो पॉइंट वाननाइन सेबन कोस्ट अप अलिब्रे आम्रों कच्छा 0.8 यह बो और बी डिवाइड पाइस गर दाखेर 1.5 उन्च जो आम्रों काल्कुलेट गर गातियो माइनस टैक्स आम्रों कथी जिरो पॉइंट 0.35 परसेंट की नाकि आम्रों 35 परसेंट वन त्युका काल्कुलेशन गर दाए जाने 1.97 यो जास्ता आगो कंच्छ अन्यों अन्यों अन्लिप्रेज प्लास कोस्ट ऑप ऐ्कक्विट्पि यह ब्रेज मान्स 0.8 अन्य आम्रों कैल्कुलेट गर दाखेर करते हैंच आम्रोंantas अन्यों किछा यू एता इन्टुगैर इन्टुच अल्यों ॑न मिल्युक्मिला favorit спокой fian ौटैक्ये पॉन प्र शेंटेल प्राव्टर मोल्टिप्लाई गर अब युद्झा उप्ट युद्पर इट के युँँ ओ एसको पन यूनिट के युँचा यह समा पन के यह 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 1 क वान कोस्ट अफ इक्टी अन नन लिरेज जो 0.1 ए अट गर धखिर कती होला आम्रो 1.0975 कोस्ट अफ इक्टी अन लिब्रेज वने जाने यो अब यह के जा आम्रो मौल्टप्लाय मा चा अब विद अनलिवेस को काती आम रोड़ जीरो पॉइंट वान थिरे नायन टू एननी की यो आमरो काती होने चा 13.92 परसेंटेज एननी की आमले के फाइंट आर्गर देयर फोर दी अनलिवाड कोस्ट अफ इक्विटी इस आमरो कती होने चा 13.92 परसेंट जो आम ले क्या हो फाइंड डाओट गरे हो question number one मां आम ले के find out गरे हो cost of equity find out गरे हो question number two मां आम ले के find out cost of equity तरक्य को only word को आम ले find out गरे हो just one मां आम ले लिबड find out हो question number second मां आम ले only word को find out गरे हो that's all for today I hope this video is informative for you if it is informative for you please guys don't forget to like comment and subscribe the channel thank you keep learning keep doing well best of luck bye bye guys